नमस्कार फ्रागत है आप सभी का टीवी टोल्टी न्यूज में मैं हूँ आपके साथ असोब बर्मा आईए रूख करते हैं आज की सुर्कियों की तरफ खबर चित्रकूट से है जहां कई प्रवासी मजदूर महानगरों सुरत मुंबई मोलवी दिली आजजगों से आई हुए हैं जो स्कूल में कॉरंटाइन है रह रहे कॉरंटाइन अस्थान में प्रवासी मजदूरों को जाच ना कराए गई है और ना ही वहाँ पर साबून वसे इंटाइजर उपलब कराए गया है प्राथमिक विद्याले चक जाफर में लगवग प्रवासी मजदूर 10 से 15 हैं कुछ गाउं के अंदर भी हैं जिनकों प्रसाबसन की मतल से भी नहीं लिया जा सका ग्राम प्रदान में ग्राम सच्चिव के उदास उन्दा के कारण क्वारंटीन में रहरे लोगों की बिवस्ता ने करा जा रही है जिससे घर जाने के लिए मजबूर हो रहे हैं ये प्रवासी मजदूर हमने बात की प्रवासी मजदूरों से आज सुनवाते हैं इसी गाउं के हैं, जो प्रवासी मजदूर बाहर से भी आए है, तो पूरे गाउं के जो मजदूर आए है, क्या सब लोग यहां है, कुछ अभी इधर गड़ी है? कि इसनी विरादर से हैं एक नाई है लगभग कितने लोग यहां पर हैं और कितने यहां से गाव के अनदर या बाहर हैं निनकर बेवस्तान को दिखिक हो, के यह और रादिकार इनकर इन कोई बेवस्ता इता सी है तो शनी आया थे जो यहक करते हैं, कि इन्हीं से प्रूशा जाए ने बताई है ने जो बेवस्था है लेकिन पानी नहीं आता है क्या ग्रामीर कुछ मदद कर रहे हैं अगल बगलती है तो सब करी है एठा जो मांगते हैं देते हैं इसा थोड़ी यह प्रवासी मजदूर आ हैं सब लोग तो सब यहां उपस्थी लेकिन को रवनावाला भी गाहों के अंदर बैठा हुआ है चार-पांथ दिन से आयसा है और उसको लोग बोलते हैं कि घर की भीतर है घर के अंदर नहीं रहता है उसको भी लाया जाने हम भी चले जाएंगे अपने घर को कैसे जनकारी मिलें क्यों यहां पर आया है हमारी भी बच्चों ने बताया है अच्छे हां कि वह बभुवा नाम का धर्म पुरा आया है यहां रह रहा है तो इसलिए कि हम उसको यहां बुलाया जाए अगर सब्ली के सरकार बनी है कि बढकिया जाए तो उसको भी मंद करें हम भी अपने घर चले जाएंगे अच्छों